बॉलीवुड के सुपरस्टार Amitabhbachchan और Rekha के बीच बोलचाल सालों से बंद है, ये तो सबको पता है और बोलचाल बंद क्यों है ये भी सब जानते हैं, लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि Rekha बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक और सुपरस्टार से सालों से बात नहीं करती है और अब इस सुपरस्टार ने खुद खुलासा किया है कि आखिर Rekha के साथ उनकी प्रॉब्लम क्या थी। ये सुपरस्टार और कोई नहीं बल्कि Shatrughan Sinha है। Shatrughan Sinha और Rekha ने अपने जमाने में कई फिल्मों में एक साथ काम किया है और ये फिल्में ब्लॉकबस्टर रही है, लेकिन Shatrughan Sinha के हिसाब से Rekha अब जो है वो Rekha तब वैसी नहीं थी। Rekha जब एक्टिव थी इंडस्ट्री में, जब वो यंग थी, जब वो नंबर वन पर थी, तब वो अजीब थी, थोड़ी अलग थी, वो इस तरह के नेचर की बिल्कुल नहीं थी। Shatrughan Sinha ने बताया कि Rekha जिनके साथ jani dushman और khoon bhari maang जैसी फिल्मों में वो काम कर चुके हैं, उनके और Rekha के बीच फिल्मों के दौरान काफी डिफरेंसेस हुआ करते थे, लेकिन ये डिफरेंस तब सबसे ज्यादा बढ़ गया जब ये khoon bhari maang फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। राकेश रोशन इस फिल्म को बना रहे थे और इस फिल्म के दौरान ही किसी चीज को लेकर Shatrughan Sinha और Rekha के बीच प्रॉब्लम शुरू हुई और ये प्रॉब्लम खत्म होने के बजाय इतनी ज्यादा बढ़ गई कि इस प्रॉब्लम ने बहुत बड़ा रूप ले लिया। खुद Rekha ने भी पहल नहीं की प्रॉब्लम सॉल्व करने की और ना ही Shatrughan Sinha ने प्रॉब्लम सॉल्व करने की पहल की। यही कारण है कि दोनों ने बातचीत करना बंद कर दिया। इनफैक्ट एक टाइम पर राकेश रोशन चिंता में पड़ गए थे क्योंकि ये दोनों एक्टर्स एक साथ काम करने को ही तैयार नहीं थे। बाद में बात की गई और इतना कन्विंस कर पाए राकेश रोशन इन दोनों को कि दोनों सीन्स एक साथ देंगे, लेकिन इसके अलावा किसी भी चीज को लेकर बातचीत नहीं होगी और कोई काम एक साथ नहीं करेंगे। और ऐसा ही करते हुए फिल्म khoon bhari maang की शूटिंग पूरी हुई, लेकिन इस फिल्म के खत्म होने के बाद Shatrughan Sinha और Rekha ने आपस में कई सालों तक बात नहीं की। फाइनली 30 सालों बाद Shatrughan Sinha की wife ने पहल की और दोनों का पैचअप करवाया। कहा जाता है कि Rekha और Shatrughan Sinha बात नहीं करते थे, लेकिन poonam sinha जो Shatrughan Sinha की wife है वो और Rekha अच्छी दोस्त थी और Shatrughan Sinha और Rekha की प्रॉब्लम के कारण poonam sinha और Rekha की दोस्ती में भी प्रॉब्लम आ रही थी। यही कारण है कि poonam sinha ने दोनों का पैचअप करवाया और उसके बाद इन दोनों की बातचीत शुरू हुई। Shatrughan Sinha ने इस बात का खुलासा अपने latest interview में किया।